Natasha के सामने आया Dhawal और Amrish का सच।
सब्सक्राइब करें India Forums Hindi को और घंटी के निशान को दबाएं ताज़ा खबरों के लिए।
सीरियल pandya Store में आप देखेंगे Amrish ने मार्केट से काफ़ी ज़्यादा पैसे उठा लिए हैं, यानी कि उधार ले लिया है और ये सब Dhawal को बता रहा है, क्योंकि Amrish को लग रहा है कि Dhawal और Natasha सच में एक दूसरे के करीब आ गए हैं और दोनों के बीच रिश्ते काफ़ी बेहतर हो गए हैं। उसे ये भी लग रहा है कि जल्द ही दोनों करीब आ जाएंगे तो वो जल्दी से पेपर साइन करवा लेगा, क्योंकि एक एक दिन करके उसकी प्रॉब्लम बढ़ती जा रही है। उसे ये भी समझ में आ गया है कि अगर ये पेपर जल्दी साइन नहीं हुए तो घर गिरवी रखना पड़ सकता है और ये सुनकर Dhawal शॉक हो जाता है। इसीलिए pandya Store के टूटने और वहां पर मॉल बनना बहुत ज़रूरी है। Dhawal कहता है कि मैंने इन पेपर्स पर साइन करवा लूँगा। अब Amrish कहता है कि कैसे भी करवा के तुम्हें ये काम तो करना ही पड़ेगा। और ये सारी बातें Natasha सुन लेती है।
तो सीन में ये है कि आ, अभी क्योंकि Amrish भाई का तो एक ही मोटिव है, मतलब उनको pandya Store चाहिए क्योंकि उनका मॉल बनाना है। तो मुझे तो एक इमोशनल सदमा पहुंचा है कि उन्होंने कहा है कि घर गिरवी रख दिया है। मतलब पता नहीं सच में है नहीं होगा ऑब्वियसली, क्योंकि Amrish भाई इतना झूठ तो बोलते नहीं। हाँ, हालांकि प्लानिंग बिजनेस माइंडेड इंसान है, लेकिन अ, तो बहरहाल ये है कि मैं, मैं तो यही हूँ ना कि Natasha के लिए उन्होंने कहा कि रिश्ता आगे बढ़ा, रिश्ता आगे बढ़ाने लगे, मेक your family. तो उसमें ऐसा है ना कि अभी अभी पता चला है Natasha उल्टी करने लगी है, तो घर में ऐसा मतलब एक सिनेमैटिक लिबर्टी के हिसाब से कि सब ये सोच रहे कि अरे वो, अ, प्रेग्नेंट है, प्रेग्नेंट है, बच्चा होगा, बट वो एंड ऑफ the day नहीं होती है। तो मुझ पर और प्रेशर डाला जाता है कि because आपको ये घर आगे बढ़ाना है।